नमस्कार दोस्तों, Engineer Bharat में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लुमिनस कंपनी के 1100 NXG मॉडल के बारे में। NXG सीरीज़ के अंदर इनके सभी जो सोलर इन्वर्टर हैं वो PWM टेक्नोलॉजी के हैं और इसके अंदर आपको तीन मॉडल 12 वोल्ट के यानी कि सिंगल बैटरी वाले मिलते हैं और एक 24 वोल्ट का यानी कि डबल बैटरी वाला मिलता है। डबल बैटरी वाले के बारे में अगली वीडियो में बात करेंगे, आज की इस वीडियो में बात करेंगे सिर्फ इसी के बारे में और इसके प्राइस और लोड Capacity और पैनल Capacity के बारे में, साथ में ही इसके कॉम्पिटिटर के बारे में बात करेंगे कि कौन से कंपनी में आपको सेम यही प्राइस रेंज के अंदर आपको और बढ़िया इन्वर्टर कौन से मिल सकते हैं या जिनके ऊपर आप ज़्यादा लोड या पैनल Capacity जिनकी ज़्यादा होगी उसके बारे में बात करेंगे। तो अगर आपको वो इन्वर्टर पसंद आते तो वो भी खरीद सकते हैं और अगर आपको लुमिनस कंपनी का ख़रीदना है तो बिल्कुल ही आप ये भी खरीद सकते हैं, इसमें भी कोई कमी नहीं है। लेकिन इससे के बारे में और जानकारी आप वीडियो में पा सकते हैं और हमारी वेबसाइट पर भी पा सकते हैं। तो चलिए इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। इस इन्वर्टर का मॉडल नंबर है NXG 1100, लेकिन इसकी लोड Capacity है साढ़े आठ सौ VA। तो आप इसके ऊपर साढ़े आठ सौ VA तक का लोड आराम से चला सकते हैं। और पैनल Capacity की बात करें तो आप इसके ऊपर 600 वोल्ट तक के पैनल लगा सकते हैं। और यह सिंगल बैटरी का इन्वर्टर है तो आपको इसके ऊपर एक बैटरी लगानी पड़ती है और अगर आप दो बैटरी लगाना चाहते हैं तो आपको दोनों बैटरियां पैरेलली इसके ऊपर कनेक्ट करनी पड़ेगी और उस कंडीशन में आपको सोलर पैनल का जो इस्तेमाल है वो ज़रूर करना पड़ेगा, क्योंकि दोनों बैटरी को चार्ज होने के लिए ज़्यादा करंट की आवश्यकता होगी और अगर आपके यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी कम आती है तो आपकी दोनों बैटरियाँ अच्छे से चार्ज नहीं हो पाएगी, इसीलिए आपको सोलर पैनल का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो अगर आपको ज़्यादा बैकअप चाहिए तभी आप डबल बैटरी का इस्तेमाल कीजिए, अदरवाइज़ अगर आपने सोलर पैनल लगा दिए हैं तो दिन में आपका जो लोड है वो आराम से सोलर पैनल से चल जाएगा। रात को आपको बैटरी बैकअप की ज़रूरत पड़ेगी अगर आपके यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी रात को नहीं आती है तो। अगर आपको रात को भी ज़रूरत नहीं पड़ती है तो सिंगल बैटरी आपके लिए सफिशेंट रहेगी और आपको दूसरी बैटरी खरीदने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बैटरी की जो कॉस्ट होती है वो दस से पंद्रह हज़ार होती है, जिसके कारण काफ़ी लोग यही सोचते हैं कि उनका काम अगर सिंगल बैटरी से चल जाए तो ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आपका काम डेढ़ सौ एच से नहीं चल रहा है तो आप दो सौ एच तक की भी बैटरी इसके ऊपर लगा सकते हैं, जिससे कि आपको थोड़ा सा और बैकअप टाइम मिल जाता है। लेकिन जो दो सौ एच की बैटरी है वो डेढ़ सौ एच के मुकाबले इतनी महंगी भी नहीं होती है, तो आपको थोड़े से पैसे ज़्यादा लगाने पड़ते हैं बैटरी पर और आपको बैकअप थोड़ा सा ज़्यादा और मिल जाता है। और बात करें इसके सोलर चार्ज कंट्रोलर की, तो इसके अंदर जैसा कि मैंने बताया PWM टेक्नोलॉजी का सोलर चार्ज कंट्रोलर मिलता है जो कि 40 एम्पियर करंट रेटिंग के साथ में आता है और इसकी VOC रेंज है लगभग 25 वोल्ट। तो आप इसके ऊपर सिर्फ 12 वोल्ट के ही पैनल कनेक्ट कर सकते हैं। काफ़ी लोग हमसे पूछते हैं कि क्या हम इस इन्वर्टर के ऊपर 24 वोल्ट के पैनल लगा सकते हैं, तो आपको बता दूँ कि इसके ऊपर आप बिल्कुल भी 24 वोल्ट के पैनल नहीं लगा सकते हैं। अगर आप ऐसे ही सिंगल बैटरी के ऊपर 24 वोल्ट के पैनल को कनेक्ट करना चाहते हैं तो आपको UTL कंपनी के अंदर गामा प्लस जो मॉडल है वो लेना पड़ेगा, जिसके ऊपर आप बेहतर सेल यानी कि 30 वोल्ट तक के पैनल भी आराम से उसके ऊपर कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इसके ऊपर आप सिर्फ और सिर्फ आपको 12 वोल्ट के पैनल कनेक्ट करने पड़ेंगे और इसके लिए आपको 200 वोल्ट के और 12 वोल्ट के तीन पैनल लेने हैं और तीनों को पैरेलली इस इन्वर्टर के ऊपर कनेक्ट कर देना है। तो डायग्राम मैं आपको साथ के साथ दिखाता रहूँगा। अगर आपको डबल बैटरी भी लगानी है तो आप डबल बैटरी भी ऐसे कनेक्ट कर सकते हैं। और इस इन्वर्टर की एक और ख़ास बात है कि आप इसके ऊपर डायरेक्ट डीसी लोड चला सकते हैं। अगर आपके पास में कोई डीसी पंखा है या लाइट है वो डायरेक्ट आप इसके ऊपर चला सकते हैं। इसके पीछे आपको एक पोर्ट दी जाती है जिसकी मदद से आप डायरेक्ट डीसी लोड को रन कर सकते हैं। तो उसमें फ़ायदा आपको ये होता है कि उसमें पावर का लॉस आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। अगर आप कोई एसी अप्लायंस चलाते हैं तो एसी अप्लायंस के लिए आपको एसी सप्लाई की ज़रूरत होती है। तो इसके लिए जब इन्वर्टर आपका 12 वोल्ट डीसी को 220 वोल्ट एसी में बदलता है तो उसमें काफ़ी पावर लॉस हो जाता है। यह डिपेंड करता है कि आपका जो इन्वर्टर है उसकी एफिशिएंसी कितनी अच्छी है। तो जितनी अच्छी एफिशिएंसी होगी उतना कम पावर लॉस होगा। तो फिर भी उसमें कुछ ना कुछ पावर लॉस हो ही जाता है। लेकिन अगर आप डीसी से डायरेक्ट डीसी उपकरण चलाते हैं तो उसमें पावर लॉस नहीं होता है। इसीलिए आपको एक बैटरी से बैकअप भी ज़्यादा मिलता है अगर आप एसी अप्लायंस के बजाय डीसी अप्लायंस उसके ऊपर चलाते हैं तो। और दूसरे इन्वर्टर में आपको ये फीचर देखने को नहीं मिलता है कि आप डायरेक्ट उनके ऊपर डीसी लोड चला पाएँ। और प्राइस की बात करें तो ये आपको मिलेगा लगभग पाँच हज़ार रुपये में। तो अगर आपका बजट पाँच हज़ार रुपये का है तो बिल्कुल आप ये इन्वर्टर खरीद सकते हैं, या इसके जो कॉम्पिटिटर हैं वो भी खरीद सकते हैं, वो भी पाँच हज़ार रुपये के रेंज में ही आपको मिलेंगे। तो अब बात करते हैं इसके कॉम्पिटिटर की। तो सबसे पहला ही कॉम्पिटिटर है eapro कंपनी के अंदर H900 मॉडल। ये PWM टेक्नोलॉजी का है और सिंगल बैटरी का इन्वर्टर है, जिसके ऊपर आप साढ़े आठ सौ वी तक का लोड आराम से चला सकते हैं। लेकिन पैनल आप इसके ऊपर 800 वोल्ट तक के लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बेनिफिट हो जाता है ज़्यादा पैनल का, कि अगर आपको ज़्यादा पैनल लगाकर और लोड कम चलाना है तो बिल्कुल आप इस इन्वर्टर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये भी काफ़ी अच्छी ब्रांड है और इसके अंदर भी आपको काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर देखने को मिलते हैं। और जो लुमिनस कंपनी वाला है और ये है, और जो आगे इसका कंपटीटर आएगा, इन तीनों में ही एक मोड मिलता है जिसकी मदद से ये एक वाइड रेंज के अंदर काम करते हैं। यानी कि जो आपके यहाँ पे अगर वोल्टेज 100 वोल्ट भी आ रही है सप्लाई तो भी ये उसके ऊपर काम करेंगे और 290 वोल्ट तक ये आराम से काम कर सकते हैं। तो जो eapro कंपनी वाला है इसके ऊपर आप 800 वोल्ट के पैनल लगाएंगे और लोड कम चलाएंगे तो आपका जो टोटल लोड है वो सोलर पे चलेगा, बैटरी भी आपकी सोलर से चार्ज हो जाएगी। तो दिन के समय में अगर आप ग्रिड की सप्लाई बंद भी कर देते हैं, जो कि इस इन्वर्टर के अंदर ही आपको फीचर मिलता है ग्रिड की सप्लाई को बंद करने का, तो अगर ग्रिड की सप्लाई दिन के समय में आपकी बंद रहेगी तो आपका लोड है वो सोलर से चलेगा, जिससे कि आपकी बिजली की जो बचत है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाती है और आपके बिजली के बिल कम हो जाएंगे। तो यहाँ पे अगर आपको ब्रांड से कोई मतलब नहीं है, सिर्फ आपको लोड चलाने से मतलब है और पैनल लगाने से मतलब है, तो eapro कंपनी वाला भी आपके लिए बिल्कुल सही रहेगा। अब बात करते हैं अगले कॉम्पिटिटर की, जो कि है UTL कंपनी के अंदर Heliac 1050।
इसके अंदर आपको ऑपरेशन मोड मिलते हैं, जिसके कारण आप इसमें जो प्रायोरिटी है वो सेट कर सकते हैं कि आपको लोड ग्रिड से चलाना है या सोलर से चलाना है। तो यहाँ पे मैं इसका फीचर सबसे पहले यही इसीलिए बता रहा हूँ कि जो फीचर है इसके अंदर ये खास है, जिसका इस्तेमाल आप अलग अलग जगह के लिए कर सकते हैं। मान लीजिए आप शहर में रहते हैं जहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बहुत कम जाती है, तो ऐसी कंडीशन में प्रायोरिटी आप सोलर को दे सकते हैं कि आपका जो लोड है वो सोलर से चलेगा और बैटरी से चलेगा और ग्रिड की जो सप्लाई वो कम से कम यूज होगी। तो ऐसी कंडीशन में आप अपना बिजली का बिल जो है कम कर सकते हैं। अगर आप रहते हैं ग्रामीण इलाकों में जहाँ पर बिजली की बहुत ज़्यादा कमी रहती है या दिन के समय में बहुत कम बिजली आती है, तो वहाँ पर आप प्रायोरिटी दे सकते हैं ग्रिड को कि अगर आप ग्रिड की सप्लाई अगर आपके यहाँ पे दो घंटे भी आती है तो सबसे पहले आपका लोड डायरेक्ट ग्रिड से चलना शुरू हो जाए और आपका जो सोलर पैनल है वो बैटरी को चार्ज करता रहे। और अगर आपकी बैटरी फुल चार्ज हो जाती है तो उस कंडीशन में आपका जो लोड है वो सोलर से चलना शुरू हो जाए। तो यहाँ पे ये जो मोड है ये आपको बिजली के बिल में और आपकी बैटरी बैकअप में मदद कर सकते हैं। और अब बात करते हैं इसके लोड Capacity की, तो आप इसके ऊपर भी साढ़े आठ सौ वी तक का ही लोड चला सकते हैं और पैनल आप इसके ऊपर 600 वोल्ट तक के लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जो पैनल Capacity है और जो लोड Capacity है ऑलमोस्ट तीनों ही इन्वर्टर की सेम है, लेकिन तीनों ही इन्वर्टर में आपको अलग अलग फीचर देखने को मिलते हैं। जैसे कि लुमिनस वाले में डीसी लोड चला सकते हैं, eapro वाले में आपको आरटीसी रियल टाइम क्लॉक का फीचर मिलता है और UTL वाले में आपको ऑपरेशन मोड मिलते हैं। तो तीनों की जो प्राइस रेंज है वो पाँच हज़ार के अंदर आती है। लोकल मार्केट में आपको ये और भी सस्ते मिल सकते हैं। तो आपको जो भी इनमें से जो इन्वर्टर सस्ता मिल रहा है तो आप इनमें से कोई भी एक इन्वर्टर ले सकते हैं। अगर आपने पहले इनमें से कोई भी इन्वर्टर खरीदा है तो उसकी एग्जैक्ट प्राइस हमें वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। अगर इसके अलावा कोई आपके पास में और बढ़िया इन्वर्टर है जो कि पाँच हज़ार रुपये में ही आ जाता है तो उसके बारे में भी हमें बता सकते हैं, ताकि दूसरों को भी उसके बारे में पता चल सके। और अगर आप किसी और इन्वर्टर के बारे में या सोलर चार्ज कंट्रोलर के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे उस इन्वर्टर या सोलर चार्ज कंट्रोलर के बारे में पूछ सकते हैं। वैसे हम समय समय पर अलग अलग कंपनियों के सभी इन्वर्टर और सोलर चार्ज कंट्रोलर के बारे में आपको बताते रहते हैं, लेकिन फिर भी किसी और कंपनी के बारे में आप जानना चाहते हैं तो ज़रूर वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।